आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है यार। An HCl molecule has rotational, translational and vibrational motion. ठीक है, एक मॉलिक्यूल है, HCl molecule है, तो ये देखो HCl molecule कैसा मॉलिक्यूल होगा, ये हमारे पास डायटोमिक मॉलिक्यूल है। ठीक है, डायटोमिक मॉलिक्यूल मतलब इसमें दो एटम्स हैं। चलो ठीक है, एक H का होगा, एक Cl होगा। ठीक है, अच्छा इसमें rotational motions भी है और ट्रांसलेशन मोशन भी है और vibrational motions भी है। मतलब अगर मैं इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम के बारे में बात करूं तो ये भाई किस किस तरह के मोशन करने के लिए फ्री है। ये ट्रांसलेटरी करने के लिए फ्री है। ट्रांसलेटरी मतलब क्या, आगे पीछे जाना। तो ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, इन तीन तीन डायरेक्शन में जाने के लिए फ्री है। ठीक है, तो इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम में थ्री टाइम्स तो मेरी हो गई ट्रांसलेटरी मोशन, ये मैंने ट्रांसलेटरी के लिए लिखा। प्लस अब बात करते हैं रोटेशनी। तो रोटेशन कोई भी बंदा किस डायरेक्शन में कर सकता है, या तो वो क्लॉकवाइज रोटेशन कर सकता है या वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन कर सकता है, राइट। तो ऑब्वियसली इसके पास कितने टाइप के रोटेशनली मोशन हो गए, तो rotational motions इसके पास हो गए दो टाइप का। ठीक है, तो ये जो है मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ टी, समझ आ जाएगा कि टी के लिए बोला गया है, ये बोला है मैंने आर के लिए। प्लस अब वाइब्रेटरी मोशन, तो वाइब्रेटरी तो हमेशा एक ही होता है, कोई भी चीज वाइब्रेट कर रही है मतलब आगे पीछे आगे पीछे ऐसे ऐसे वाइब्रेट कर रही होगी। ठीक है, तो ये वाइब्रेटरी के लिए हो गया। टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम बताओ कितनी आई इस क्वेश्चन में, सिक्स आ गई। हमें पता चल गया कि इस मॉलिक्यूल का डिग्री ऑफ फ्रीडम सिक्स है। अब आगे देखो क्वेश्चन ने क्या पूछा है, if the RMS velocity of HCl molecules in its gaseous phase is v, तो हमें RMS velocity दे रखा है, उसका मास दे रखा है और Boltzmann constant दे रखा है। हमें बताना है इसका टेम्परेचर ये होगा तो इसमें n क्या है। तो यार देखो, हमें काइनेटिक एनर्जी निकालने का दो फॉर्मूला पता है। सबसे पहला तो होता है F by two K B T, ठीक है, F होता है डिग्री ऑफ फ्रीडम, हम निकाल चुके हैं, के बी मतलब क्या, Boltzmann constant, T होता है टेम्परेचर। लेकिन यही काइनेटिक एनर्जी निकालने का एक और तरीका होता है half M V square, right, जहाँ पे m हो गया उसका मास और v क्या है, v है उसकी आरएमएस वेलोसिटी। ठीक है, हमारे क्वेश्चन में v दे रखी है ये ऑलरेडी, ये दोनों बातें होंगी तो बराबर ही है ना, तो बस एक काम करते हैं, इन दोनों को इक्वेट करते हैं। तो F by two K B T is equal to one by two M V square. F की जगह मैं लिख सकता हूँ सिक्स यहाँ से, ठीक है, तो यहाँ से टेम्परेचर की वैल्यू देखो आप क्या निकाल सकते हो। टेम्परेचर मेरी आ गई देखो सिक्स बाई टू, ये हो गया थ्री, ठीक है, ये नीचे गया तो वन बाई सिक्स, ऊपर है एम वी स्क्वायर और अपॉन में क्या बचेगा, के बी बचेगा, राइट। टेम्परेचर ये आ गया। क्वेश्चन में भी टेम्परेचर की वैल्यू हमें दे रखी है, its temperature will be this M V square by N K B. Question में बोल रखा है कि जो आपका टेम्परेचर होगा वो होगा M V square by N K B. आप क्लियरली इन दोनों इक्वेशंस को एक दूसरे से कंपेयर करके बता सकते हो, इसमें सिर्फ इस एन की वैल्यू क्या है, सिक्स है, तो मैं बता सकता हूँ एन का आंसर आ गया सिक्स इस क्वेश्चन के लिए। तो बस इतना ही था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। आई होप क्वेश्चन सबको सही से समझ भी आ गया होगा। ओके।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।